Hello friends, welcome to YT Study. आज की वीडियो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि इसी एक वीडियो के अंदर हम लोग अगस्त महीने की सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को कवर करेंगे। तो इसमें हम लोग अगस्त की कंप्लीट करंट अफेयर्स को देखने वाले हैं। इस महीने में कई सारी चीज़ें हुई हैं जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए गए हैं, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के रिजल्ट अनाउंस किए गए हैं और इसके अवार्ड भी दिए गए हैं। देश की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे मनाया भारत ने अपना, कई सारे रिपोर्ट्स और इंडेक्सेस पब्लिश किए गए हैं। और इन सब के अलावा इस महीने की जो अपॉइंटमेंट्स हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इस महीने में कई सारे महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्तियां हुई हैं। तो यहाँ से आपके एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग पूरे अगस्त महीने से 120 क्वेश्चंस कवर करेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। तो अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो अगस्त महीने के करंट अफेयर्स को आप लेकर निश्चिंत हो सकते हैं। तो अब चलिए शुरू करते हैं और हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको पहले खुद से सोचना है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो महिलाओं के प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए भारत के मुंबई शहर में पहली बार फीमेल आइकन का इस्तेमाल किया गया ट्रैफिक सिग्नल पर इस तरीके से। ओके, तो मुंबई भारत का पहला शहर बना है जहां पर ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन का यूज़ किया गया। भारत की पहली किसान रेल कौन से दो शहरों के बीच में चलाई गई है? तो इस साल के बजट में किसान रेल सेवा अनाउंस की गई थी, जिसमें स्पेशल ट्रेन चलाने की बात कही गई थी, जिसके जरिए किसानों के जो जल्दी खराब होने वाली चीज़ें हैं उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाएगा, जैसे कि फल और सब्जियां, दूध या फिर मांस और मछली। तो इसी के तहत भारत की पहली किसान रेल जो चलाई गई है ये देवलाली से लेकर दानापुर के बीच में चलाई गई है। अब देवलाली और दानापुर कहाँ पर है? देवलाली है महाराष्ट्र के अंदर और दानापुर है बिहार के अंदर। तो महाराष्ट्र और बिहार के बीच में पहली किसान रेल चलाई गई। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल कौन से दो शहरों के बीच में चलाई गई है, तो फिर आंसर होगा अनंतपुर से लेकर, जो कि अनंतपुर आंध्र प्रदेश में है, यहाँ से लेकर नई दिल्ली के बीच में चलाई गई दक्षिण भारत की पहली किसान रेल। और पूरे भारत की पहली देवलाली से लेकर दानापुर। इंडियन प्रीमियर लीग 2020 के लिए संयुक्त अरब अमीरात के किस शहर को मेज़बान बनाया गया है? तो इस साल का जो आईपीएल है ये इसका तेरहवां संस्करण है और इसीलिए इसका नाम है आईपीएल 13 या फिर आईपीएल 2020 भी इसको आप बोल सकते हैं। तो इस बार इसका आयोजन यूएई के तीन शहरों में किया जा रहा है, दुबई, शारजा और अबू धाबी। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
इस बार ये 19 सितंबर को शुरू हुआ है और इसका जो पहला मैच खेला गया था ये मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में खेला गया था और इसको चेन्नई सुपर किंग्स ने तीन विकेट से जीत लिया है। तो इतना आपको याद रखना है, फर्स्ट मैच के बारे में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। किस राज्य में एक नया भारतीय प्रबंधन संस्थान बनाया जा रहा है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, जिसका नाम होगा आई I am Sirmaur. तो इसका आंसर करना आसान है क्योंकि जो सिरमौर है ये हिमाचल प्रदेश के एक ज़िले का नाम है, तो इससे इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो सिरमौर जिले में एक धौला कुआं नाम का छोटा सा टाउन है, वहीं पर यह बनाया जाएगा। और हिमाचल प्रदेश भारत का पहला राज्य बना है जिसने जो नई शिक्षा नीति आई है उसको अपनाया है। तो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को आधिकारिक तौर पर पंजीकृत कराने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो दुनिया का पहला देश जिसने कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को ऑफिशियली पंजीकृत किया है ये देश है रूस। और इसको रूस के जिस संस्थान ने बनाया है इसका नाम है गामालेया रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि यहाँ की राजधानी मास्को में है। और इस वैक्सीन को नाम दिया गया है स्पुतनिक वी। ये आपको याद रखना है। भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो भारत में पहली बार हिम तेंदुआ के लिए संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा उत्तराखंड के अंदर। वैसे तो जो हिम तेंदुआ है ये हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल है, लेकिन उत्तराखंड के अंदर भी पिछले कई सालों में यहाँ पर कई सारे हिम तेंदुआ देखे गए हैं। तो इसीलिए इनके संरक्षण के लिए भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा उत्तराखंड में। उत्तराखंड में एक जिला है जिसका नाम है उत्तरकाशी, तो यहीं पर यह बनाया जाएगा। वैसे उत्तरकाशी जिले में ही गंगोत्री नेशनल पार्क भी है, जहां पर हाल ही में उड़ने वाली गिलहरी देखी गई थी। तो इन दोनों को आप याद कर सकते हैं। सीमा सुरक्षा बल यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, यहाँ पर बात हो रही है बीएसएफ की। तो बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? बीएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं Rakesh Asthana, very very important. Amrit Yojana के तहत राज्यों की रैंकिंग हाल ही में जारी की गई है। आपको बताना है कि इसमें कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है। तो अमृत योजना जो है ये आवास और शहरी कार्य मंत्रालय इसको संचालित करता है। 2015 में इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने शहरी ढांचागत विकास के लिए शुरू किया था। तो आज तक इस योजना को लागू करने के मामले में भारत का नंबर वन राज्य रहा है ओडिशा। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसके बाद दूसरे स्थान पर है भारत का केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़। यहाँ पर आप इसका फुल फॉर्म भी देख सकते हैं अमृत का, Atal mission for rejuvenation and urban transformation.
किस पूर्वोत्तर राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है? तो क्वेश्चन के स्टेटमेंट कुछ ऐसी है कि इससे पता चलता है कि ये भारत में किसी भी नदी पर बनाया गया सबसे लंबा रोपवे है। तो इसकी लंबाई भी आपसे पूछ सकते हैं, इसकी लंबाई है 1.8 किलोमीटर और ये असम के दो शहरों को जोड़ता है, गुवाहाटी सिटी और नॉर्थ गुवाहाटी। तो इसको बनाया गया है असम के अंदर, सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब क्योंकि ये नदी पर बनाया गया है तो नदी का नाम भी आपसे पूछ सकते हैं। यहाँ पर आपको इस पिक्चर में जो नदी दिखाई दे रही है इसका नाम है ब्रह्मपुत्र नदी। जब ब्रह्मपुत्र नदी असम में एंटर करती है तभी इसको ब्रह्मपुत्र बोला जाता है, इससे पहले इसका नाम डिफरेंट डिफरेंट होता है। किस राज्य में तीन राजधानियां बनाई जाने की योजना है? तो भारत का पहला राज्य जहां पर तीन राजधानियां होंगी ये है आंध्र प्रदेश। और ये कंसेप्ट कहां से लिया गया है? ये कंसेप्ट लिया गया है साउथ अफ्रीका से, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में भी ऐसे ही तीन राजधानियां हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ जो यहाँ की प्रस्तावित राजधानियाँ हैं आंध्र प्रदेश की, वो ये होंगी। यहाँ की कार्यकारी राजधानी बनाया जाएगा विशाखापत्तनम को, यहाँ की जुडिशियल यानी कि न्यायिक राजधानी होगी कुरनूल, और यहाँ की विधायी राजधानी बनाया जाएगा अमरावती को। अभी कुछ ही क्वेश्चन पहले मैंने आपको बताया था कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल जो है ये आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से लेकर नई दिल्ली के बीच में चलाई गई है। तो अनंतपुर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये अनंतपुर जिला, तो यहीं से लेकर नई दिल्ली के बीच में वो ट्रेन चलाई गई है। किस लेखक या लेखिका ने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीता है? इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो है ये इस बार दिया गया है मैरी के लुकास रिजनेवेल्ड को। सो आंसर होगा ऑप्शन डी। ये नीदरलैंड की हैं और इन्होंने डच भाषा में अपनी किताब लिखी थी, लेकिन बाद में इसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके लॉन्च किया गया, जिसका नाम है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग, यानी कि शाम की बेचैनी। तो इसी के लिए इनको इस बार का इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया है। तो इनका नाम आपको याद रखना है, मैरी के लुकास रिजनेवेल्ड। वित्त मंत्रालय ने अनाउंस किया है कि कितने लाख रुपए तक के सालाना कारोबार वाले कारोबारियों को अब से जीएसटी से छूट मिलेगी। तो अभी तक ये अमाउंट था 20 लाख रुपए, लेकिन अब इसको दोगुना करके 40 लाख रुपए कर दिया गया है। यानी कि अगर भारत में किसी भी बिजनेसमैन का एक साल का टर्नओवर 40 लाख रुपए तक है तो उसको जीएसटी से छूट मिलेगी। जीएसटी दिवस जो है ये हर साल 1 जुलाई को मनाया जाता है, क्योंकि 1 जुलाई 2017 को जीएसटी पूरे देश में लागू हुआ था। रूस द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए पंजीकृत की गई वैक्सीन का क्या नाम रखा गया है? तो रूस ने जो कोविड नाइन्टीन के लिए रजिस्टर की है वैक्सीन, इसका नाम रखा गया है स्पुतनिक वी। अभी मैंने आपको कुछ ही क्वेश्चन पहले बताया था।
इजराइल के साथ में राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला पहला खाड़ी देश कौन सा बना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। ये अगस्त और सितंबर महीने में काफ़ी न्यूज़ में था, तो इसको आपको ज़रूर याद रखना है। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, ये है इसराइल और यहाँ पर है यूएई। तो ये सारे जो गल्फ कंट्रीज़ हैं इनमें पहला देश बना है यूएई जिसने इसराइल को मान्यता दी है। इसके बाद एक महीने के अंदर अंदर ही यहाँ पर दूसरा कंट्री जो है बहरीन जिसका नाम है, इसने भी इसराइल को मान्यता दे दी है। तो यूएई जो है ये तीसरा अरब कंट्री बना है और बहरीन जो है ये चौथा अरब कंट्री बना है जिसने इसराइल के साथ में अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस स्टैब्लिश किए हैं। इससे पहले दो अरब देश ऐसा कर चुके हैं, मिस्र और जॉर्डन। तो इतना आपको याद रखना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में, जो कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या ज़िले में है, तो अयोध्या ज़िले में अयोध्या शहर है, यहाँ पर राम मंदिर का भूमि पूजन और शिलान्यास किसने किया? तो राम मंदिर का भूमि पूजन और शिलान्यास किया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और ये जो राम मंदिर बनाई जाएगी इसका कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है लार्सन एंड टुब्रो को। उत्तर प्रदेश की सरकार ने बुंदेलखंड क्षेत्र में जल संकट को हल करने के लिए किस देश के साथ सहयोग किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि इजराइल। तो उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड वाला रीजन है, यहाँ पर जल संकट से निपटने के लिए इजराइल के साथ में समझौता किया गया है। इजराइल के इस समय प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। यहाँ की राजधानी है यरूशलेम और यहाँ की करेंसी है न्यू सेकल। 200 अरब डॉलर की संपत्ति वाले दुनिया के पहले व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो यहाँ पर देख सकते हैं हम, यह हैं जेफ बेजोस। ये दुनिया के पहले व्यक्ति बने हैं जिनकी संपत्ति 200 अरब डॉलर से पार चली गई है। 200 अरब डॉलर का मतलब 200 बिलियन डॉलर्स। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति भी हैं और इनकी कंपनी है अमेजन। हाल ही में भारत सरकार ने भारत के कृषि क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि बुनियादी ढांचे के विकास के लिए एक फंड बनाया है जिसका नाम है कृषि अवसंरचना कोष, यानी कि एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। तो आपको बताना है कि इसको पीएम नरेंद्र मोदी जी ने कितनी धनराशि के साथ शुरू किया है। तो इसके तहत जो भी लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में कुछ भी करना चाहते हैं तो उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा। भारत के जो वित्तीय संस्थान हैं या फिर जो बैंक्स हैं उनके जरिए उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा। इस फंड को 1 लाख करोड़ रुपए के साथ शुरू किया गया है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1 लाख करोड़ रुपए। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 2020, इसकी इस बार थीम क्या है? तो इंटरनेशनल यूथ डे जो होता है ये हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है।
और भारत में जो युवा दिवस होता है ये 12 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस जो 12 अगस्त को मनाया जाता है, इसकी इस बार थीम है youth engagement for global action, यानी कि वैश्विक कार्रवाई के लिए युवाओं की भागीदारी। तो ये आपको याद रखना है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. वैसे भी अगस्त महीने में आपको सिर्फ एक ही डे की थीम याद रखनी है और वो यही है। इसके बाद ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 अगस्त को किसने देश की सबसे बड़ी दौड़ फिट इंडिया फ्रीडम रन का शुभारंभ किया? तो फिट इंडिया फ्रीडम रन जो है इसकी शुरुआत की है भारत के खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने। यहाँ पर आप इसका लोगो देख सकते हैं, फिट इंडिया फ्रीडम रन, और इसका आयोजन किया जा रहा है 15 अगस्त से लेकर 2 अक्टूबर तक, यानी कि महात्मा गांधी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती तक इसको आयोजित किया जाएगा। तो काफ़ी लंबी चलने वाली है, इसीलिए भारत की सबसे बड़ी रेस इसको बोला जा रहा है। इस बार भारत ने अपना सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे मनाया 15 अगस्त को। तो इसके सेलिब्रेशंस के हिस्से के रूप में कई सारी चीज़ों का आयोजन किया गया, जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक अभियान शुरू किया था जिसका नाम था गंदगी मुक्त भारत अभियान, और इसके तहत 8 से लेकर 15 अगस्त तक हर एक दिन पूरे देश भर में स्वच्छता के लिए कार्यक्रम आयोजित किए गए। ऐसे ही भारत का जो रक्षा मंत्रालय है, इन्होंने 7 से लेकर 14 अगस्त तक आत्मनिर्भरता सप्ताह का आयोजन किया। और भारतीय Railway ने भी एक अभियान शुरू किया था स्वच्छता सप्ताह नाम से, तो ये 10 से लेकर 15 अगस्त तक चलाया गया। और ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि फिट इंडिया फ्रीडम रन जो है ये 15 अगस्त से लेकर 2 अक्टूबर तक इसका आयोजन किया जा रहा है। तो इन सभी के बारे में आपको याद रखना है, हो सकता है यहाँ से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाए। सामान्य पात्रता परीक्षा, जिसको शॉर्ट में बोला जा रहा है सीईटी, यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो इसको आयोजित करने के लिए किस एजेंसी की स्थापना की जाएगी? तो आप सभी ने इसका राइट आंसर किया होगा। इसके लिए एक नई एजेंसी बनाई जाने वाली है जिसका नाम है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, यानी कि राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसका काम क्या होगा? इसका काम यह होगा कि जो भारत के अंदर ग्रुप बी और ग्रुप सी की नॉन टेक्निकल पोस्ट हैं उसके लिए उम्मीदवारों का चयन करना, राइट। तो इसी के लिए ये जो एजेंसी है ये कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का आयोजन करेगी और इसका जो स्कोर होगा ये 3 साल के लिए वैलिड होगा। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो इसका आंसर आपको पता होगा, आंसर है इंदौर, जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है। तो इसको लगातार चौथी बार इंडियाज क्लीनेस्ट सिटी का अवार्ड दिया गया है। अब ये जो इस बार का स्वच्छ सर्वेक्षण हुआ था इसको आयोजित किया गया था 4 से लेकर 31 जनवरी तक, टोटल 28 दिनों तक चला और इसमें भारत के 4242 शहरों को सर्वे किया गया, ठीक है, 4242।
अब अगर मैं इन सभी 4242 शहरों को इनकी आबादी के हिसाब से बांट दूं तो भारत के जितने भी शहर जिनकी आबादी एक लाख से कम है उनमें सबसे स्वच्छ शहर का अवार्ड दिया गया है कराड को, दूसरा सबसे स्वच्छ शहर है सासोड और तीसरा है लोनावाला। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो तीनों शहर हैं, टॉप थ्री शहर, ये तीनों महाराष्ट्र में ही हैं। ठीक है, तो ये तो है एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में। अगर हम एक लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में देखेंगे तो इसमें नंबर वन पर है मध्य प्रदेश का इंदौर, दूसरे स्थान पर है गुजरात का सूरत और तीसरे स्थान पर है महाराष्ट्र का नवी मुंबई। तो इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा। इसमें कुछ स्पेशल अवार्ड्स भी दिए गए हैं, जैसे कि क्लीनेस्ट कैपिटल सिटी का अवार्ड दिया गया है नई दिल्ली को, भारत की सबसे स्वच्छ राजधानी नई दिल्ली। तो इस बार क्लीनेस्ट कंटेनमेंट बोर्ड का अवार्ड दिया गया है जालंधर कैंट को, जो कि आपको सभी को पता है पंजाब में है। इसके बाद इस सर्वे में बेस्ट परफॉर्मर स्टेट का अवार्ड दिया गया है लगातार दूसरी बार छत्तीसगढ़ को। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कौन से राज्य का रहा? छत्तीसगढ़। अब यहाँ पर हम फटाफट इस पर कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। वैसे इस पर अलग से वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण को किस मंत्रालय द्वारा संचालित किया जाता है? तो ये जो इतना बड़ा सर्वे होता है इसको संचालित करता है आवास और शहरी कार्य मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 ये वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण का कौन सा संस्करण था? तो अगर आपको पता होगा ये सबसे पहली बार 2016 में हुआ था, तो फिर 17, 18, 19 और 20, यानी कि इस बार इसका पांचवा संस्करण आयोजित किया गया। 2020 के स्वच्छता सर्वेक्षण में कुल कितने शहरों को शामिल किया गया? करेक्ट आंसर होगा 4242, 4242। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में सबसे स्वच्छ राजधानी का दर्जा किसको दिया गया? तो क्लीनेस्ट कैपिटल का अवार्ड दिया गया है नई दिल्ली को। अब इस क्वेश्चन में आपको यह बताना है कि इस बार क्लीनेस्ट कंटेनमेंट बोर्ड यानी कि सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड का अवार्ड किसको दिया गया है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि जालंधर कैंट। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको इस बार के स्वच्छ सर्वेक्षण से याद रखने हैं। भारतीय मूल के किस राजनेता को सिंगापुर में विपक्ष का नेता नामित किया गया है? तो सिंगापुर के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब यहाँ पर किसी व्यक्ति को विपक्ष का नेता चुना गया है, और ये भी भारतीय मूल के हैं, सो काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनका नाम है प्रीतम सिंह और इनकी पार्टी का नाम है वर्कर्स पार्टी। तो प्रीतम सिंह यहाँ पर चुने गए हैं। किस राज्य ने परिवार पहचान पत्र नामक एक विशेष पहचान पत्र की शुरुआत की है? तो इसको शुरू किया है हरियाणा की सरकार ने। तो इसमें क्या होगा, हर एक परिवार को जो भी सरकारी योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं उनमें हर एक परिवार को एक सिंगल यूनिट माना जाएगा और उनको फिर एक आठ डिजिट वाला यूनिक आइडेंटिटी कार्ड इशू किया जाएगा, राइट। इसी का नाम होगा परिवार पहचान पत्र।
तो इसको शुरू किया हरियाणा की सरकार ने। हरियाणा में ही 2021 में दो मेजर गेम्स होंगे, एक तो है ब्रिक्स गेम्स और दूसरा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स। इन दोनों का आयोजन किया जाएगा एक ही जगह पर, पंचकुला हरियाणा में। पीएम नरेंद्र मोदी जी ने पोर्ट ब्लेयर को इनमें से किस शहर से जोड़ने वाली सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल का उद्घाटन किया है? तो अब अंडमान निकोबार में भी कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए भारत की मुख्य भूमि से जोड़ दिया गया है। इसको चेन्नई से पोर्ट ब्लेयर के बीच में एक सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई गई है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये जो केबल बिछाई गई है इसकी लंबाई है 2313 किलोमीटर और इसको बिछाया है भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि बीएसएनएल ने। यहाँ पर आप देख सकते हैं चेन्नई से लेकर पोर्ट ब्लेयर के बीच में इसको बिछाया गया है। ये पानी के अंदर अंदर सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई गई है। तो इससे अंडमान निकोबार में आठ आइलैंड्स जो हैं यहाँ पर कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। इनमें है Long Island, Port Blair, Little Andaman, Car Nicobar, Kamorta, Great Nicobar, Havelock. तो ये सारे जो हैं, हैवलॉक को वैसे अब स्वराज द्वीप बोला जाता है। तो ये जो सारे आइलैंड्स हैं यहाँ पर भी अब मोबाइल और लैंडलाइन कनेक्टिविटी में सुधार होगा। तेरह अगस्त के दिन एक अपतटीय गश्ती पोत लॉन्च किया गया जिसका नाम है सार्थक। तो आपको बताना है कि इसको कौन से शिपयार्ड ने बनाया है। तो इसको बनाया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। तो अभी इसको लॉन्च किया गया है और बाद में इसको कमीशन किया जाएगा। तो ये जो अपतटीय गश्ती पोत सार्थक है इसका इस्तेमाल करेगा इंडियन कोस्ट गार्ड, जिसके इस समय हेड हैं के नटराजन। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि Indian Council of Agriculture Research, इसका दूसरा डेटा रिकवरी सेंटर किस नाम से लॉन्च किया गया है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका जो मेन डेटा सेंटर है वो नई दिल्ली के अंदर है, जहां पर इसका हेडक्वार्टर भी है। लेकिन इसके महत्वपूर्ण डेटा को सुरक्षित रखने के लिए एक अलग से डेटा सेंटर लॉन्च किया गया है जिसका नाम रखा गया है कृषि मेघ, और इसको बनाया गया है हैदराबाद के अंदर। तो ये आपको याद रखना है, हैदराबाद के अंदर कृषि मेघ नाम का डेटा रिकवरी सेंटर लॉन्च किया गया है। 1971 के मुक्ति संग्राम में जो भारतीय सैनिक शहीद हो गए थे उनकी याद में एक स्मारक बनाया जाएगा कौन से देश में? तो इसका आंसर आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। आंसर होगा बांग्लादेश। बांग्लादेश के इस समय प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। ये शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हैं और शेख मुजीबुर रहमान जो थे इनको बांग्लादेश का संस्थापक कहा जाता है और इनके जीवन पर भारत और बांग्लादेश मिलकर एक फिल्म बना रहे हैं जिसके डायरेक्टर होंगे भारत के श्याम बेनेगल। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और यहाँ की करेंसी है टका।
HDFC bank के अगले मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ कौन होंगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि शशिधर जगदीशन। यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं। अगर आप अक्टूबर से पहले वीडियो देख रहे हैं तो अभी के समय इसके सीईओ हैं आदित्य पुरी, लेकिन इन्होंने अनाउंस किया है कि अक्टूबर महीने में ये अपना पद छोड़ देंगे, तो उसके बाद बनेंगे शशिधर जगदीशन। वैसे आपको बता दूं, जब से बैंक बनी है 1994 में, तब से इसके सीईओ यही हैं। तो लगभग 26 साल तक ये इसके सीईओ रहे हैं, जो कि सबसे लंबा कार्यकाल रहा है भारत के किसी भी प्राइवेट बैंक के सीईओ का, राइट। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा इस महीने की सबसे महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ। तो आपको वीडियो को पहले पॉज करना है और इनका आंसर खुद से सोचना है। तो आपने इनका आंसर सोच लिया होगा। अब मैं आपको बताता हूँ। मेघालय के नए राज्यपाल बने हैं सत्यपाल मलिक, जो कि अभी तक गोवा के राज्यपाल थे, लेकिन अब गोवा से इनको मेघालय में शिफ्ट कर दिया गया है। सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं राकेश अस्थाना। ये मैंने आपको इसी वीडियो में बताया था। जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल बने हैं मनोज सिन्हा। इनसे पहले थे गिरीश चंद्र मुर्मू, जिनको भारत का कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बना दिया गया है। तो भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी, इसके नए अध्यक्ष बने हैं प्रदीप कुमार जोशी। इसके अलावा दो अपॉइंटमेंट्स आपको और बताता हूँ। देखिए, आपको पता होगा जो भारत का इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, उसमें एक तो होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर, राइट। तो भारत के जो दो इलेक्शन कमिश्नर थे अभी तक, एक तो थे अशोक लवासा और दूसरे थे सुशील चंद्रा। तो सुशील चंद्रा जो हैं ये अभी हैं, लेकिन जो अशोक लवासा थे इनको एडीबी का उपाध्यक्ष बना दिया गया है, राइट, वाइस प्रेसिडेंट बन गए हैं एडीबी के। तो अशोक लवासा की जगह अब भारत के जो नए चुनाव आयुक्त बने हैं उनका नाम है राजीव कुमार। तो इस इतने से आपको दो बातें याद रखनी है कि एडीबी के नए उपाध्यक्ष बने हैं अशोक लवासा और भारत का जो चुनाव आयोग है इसके नए चुनाव आयुक्त बने हैं राजीव कुमार। तो ये हैं इस महीने की सबसे महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट्स, आपको इनको एक साथ याद रखना है। हालांकि आपको मैं इसी वीडियो में एमसीक्यूज़ के रूप में भी कराऊंगा ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे। तो यहाँ पर आप इन सब के आंसर नोट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी आसान है अगर आप करंट अफेयर्स रेगुलर पढ़ते हैं। इनमें से किस देश ने शहीद कासिम सुलेमानी नाम से एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल का अनावरण किया है? और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है, इसकी मारक क्षमता है 1400 किलोमीटर। तो इसको लॉन्च किया है ईरान ने। ईरान इसका राइट आंसर होगा। Next question and very important, सरकार द्वारा संचालित पहली अंतरराज्य हेलीकॉप्टर सुविधा कौन से राज्य से शुरू की गई है? तो हाल ही में सरकार ने पहली बार इंटर स्टेट हेलीकॉप्टर सुविधा शुरू की है। तो आपको बताना है कि इसको कौन से राज्य से शुरू किया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि उत्तराखंड, और इसको संचालित किया था पवन हंस लिमिटेड ने।
ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे जो कि राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में बनाया जा रहा है, आपको बताना है कि इसका नाम बदलकर किस पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पर रखा जाएगा। तो इसका नया नाम हो जाएगा श्री अटल बिहारी वाजपेयी ग्वालियर चंबल प्रोग्रेस वे। तो आपने यहाँ पर ध्यान दिया होगा, इसका नाम हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर। यहाँ पर आप जिनको देख रहे हैं इनका नाम है राहत इंदौरी। इनका जन्म इंदौर में हुआ था, इसीलिए इनको राहत इंदौरी बोला जाता है। तो ये भारत के एक प्रसिद्ध कवि और शायर थे और 11 अगस्त को इनकी डेथ हो गई है। तो आपको बताना है कि ये किस भाषा के कवि थे। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि उर्दू। ऐसे ही भारत के एक शास्त्रीय गायक पंडित जसराज जी की डेथ हो गई, जो कि हरियाणा के हिसार से थे। ये भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फेमस थे। ऐसे ही सिक्किम के एक लोक संगीतकार सोनम सेरिंग लेप्चा, इनकी भी हाल ही में डेथ हो गई है। इनमें से किस बैंक ने सशस्त्र बलों के लिए शौर्य केजीसी कार्ड नाम से एक विशेष कार्ड लॉन्च किया है? यहाँ पर आप इसको देख भी सकते हैं, इसको लॉन्च किया है एचडीएफसी बैंक ने। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पर केजीसी का मतलब है Kisan gold card. World Health Organization यानी कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा 25 अगस्त 2020 को इनमें से कौन सा महाद्वीप पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया गया? 25 अगस्त के दिन अफ्रीका महाद्वीप जो है इसको कंप्लीटली पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक ही कंट्री था जहाँ पर पोलियो मौजूद था, उसका नाम था नाइजीरिया। लेकिन यहाँ पर भी 2016 के बाद से पोलियो का एक भी मामला सामने नहीं आया था और जब भी किसी देश में पिछले 4 सालों में पोलियो का एक भी मामला सामने नहीं आता है तो उसको पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो नाइजीरिया को डिक्लेयर करते ही पूरा का पूरा अफ्रीका महाद्वीप पोलियो फ्री डिक्लेयर हो चुका है। ओके, यहाँ पर मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूँ जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। एक तो ये कि आज के समय कौन से देश हैं जहाँ पर पोलियो मौजूद है वो आपको बताना है, और दूसरा ये कि भारत को कौन से साल में पोलियो फ्री डिक्लेयर किया गया था। तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। अगस्त के महीने में इनमें से किस देश ने काला सागर तट के समीप एक बहुत बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि तुर्की। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, यह है काला सागर यानी कि ब्लैक सी और ये है तुर्की। तो इसमें तुर्की ने यहाँ कहीं पर यह भंडार की खोज की है जो कि है 320 billion cubic metre, 320 billion cubic metre. तुर्की के राष्ट्रपति हैं रसेप तैयब एर्दोगन। हर साल विश्व स्तनपान सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो अगस्त महीने की यहाँ पर हम लोग करंट अफेयर देख रहे हैं। तो अगस्त महीने का जो पहला वीक होता है 1 से लेकर 7 अगस्त तक, इसको विश्व स्तनपान सप्ताह यानी कि वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक के रूप में मनाया जाता है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसकी हर साल एक थीम भी रखी जाती है। इस बार इसकी थीम रखी गई है support breast feeding for a healthier planet.
इसी के साथ हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि इस महीने में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट वीक्स मनाए गए हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया 1 से लेकर 7 अगस्त ये मनाया गया विश्व स्तनपान सप्ताह यानी कि वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक, जिसकी थीम है support breast feeding for a healthier planet. फिर दूसरा है 24 से लेकर 28 अगस्त, यानी कि एक मनाया गया था अगस्त के पहले सप्ताह में और एक आखिरी सप्ताह में। तो आखिरी सप्ताह में मनाया गया था विश्व जल सप्ताह यानी कि वर्ल्ड वाटर वीक। इसकी इस बार थीम है water and climate change accelerating action. वैसे आपको पता होगा जो 22 मार्च को विश्व जल दिवस होता है उसकी इस बार थीम थी वाटर एंड क्लाइमेट चेंज। तो बस इसी में आपको थोड़ा सा ऐड करना है एसेलरेटिंग एक्शन, यानी कि हमको अपनी कार्रवाई को और भी ज़्यादा तेज़ करना है। ये क्वेश्चन Railway से है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि इस समय भारत के जो Railway मंत्री हैं पीयूष गोयल, इन्होंने किस राज्य के हुबली रेलवे स्टेशन पर एक Railway संग्रहालय का उद्घाटन किया है। तो अगर आपने हमारी weekly current affairs की वीडियोस देखी होंगी तो अब तक आपका आंसर आ चुका होगा। आंसर होगा कर्नाटक। तो ये जो हुबली रेलवे स्टेशन है ये कर्नाटक के अंदर है और इसी रेलवे स्टेशन पर हाल ही में भारतीय Railway के इतिहास से जुड़ा एक म्यूजियम बनाया गया है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एक चीज़ और आपको बता देता हूँ, ये जो रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदला जाएगा, अब इसका नाम रखा जाएगा सिद्धरुद्र स्वामी जी के नाम पर। इसके लिए कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। यहाँ पर आपके सामने भारत के 4 मंत्रालय के नाम लिखे हैं, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और पर्यटन मंत्रालय। आपको इनमें से उस मंत्रालय का नाम बताना है जिसने इस बार 7 से लेकर 14 अगस्त तक आत्मनिर्भरता सप्ताह मनाया था। तो इसका आंसर मैं आपको इसी वीडियो में बता चुका हूँ। आंसर होगा रक्षा मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं राजनाथ सिंह और ये लखनऊ से सांसद हैं, जहां पर इस साल डेफ एक्सपो 2020 का आयोजन किया गया था। भारतीय Railway ने ट्रेनों की वास्तविक समय में निगरानी करने के लिए कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो ट्रेनों की रियल टाइम में मॉनिटरिंग करने के लिए O H E application app launch की गई है। यहाँ पर ओ एच ई का मतलब है ओवरहेड इक्विपमेंट। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। जो लोग भारतीय वायुसेना में शामिल होना चाहते हैं उनके लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई है जिसके जरिए उनको करियर संबंधी जानकारी दी जाएगी। तो इस एप्लीकेशन का नाम क्या है? इसका नाम है माई आई ए एफ। यहाँ पर आई ए एफ का मतलब है इंडियन एयरफोर्स। भारतीय वायुसेना के इसमें चीफ हैं air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एनसीसी कैडेटों को ऑनलाइन प्रशिक्षण देने के लिए कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो एनसीसी कैडेट्स को ऑनलाइन ट्रेनिंग दी जाएगी, इसके लिए एप्लीकेशन लॉन्च की गई है डीजीएनसीसी, जिसका मतलब है directorate general national cadet corps.
इनमें से किस भारतीय ने लंदन में आयोजित मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में स्वर्ण पदक जीता है? तो पहली बार किसी इंडियन ने माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड जो हुई थी उसमें मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में स्वर्ण पदक जीता है। इनका नाम है नीलकंठ भानु प्रकाश। तो इसी के साथ ये दुनिया के फास्टेस्ट ह्यूमन कैलकुलेटर बन गए हैं, नीलकंठ भानु प्रकाश। ये हैं हैदराबाद से। हैदराबाद वही शहर है जहाँ पर कृषि मेघ नाम का डेटा रिकवरी सेंटर लॉन्च किया गया है आईसीएआर के लिए। Food safety and standards authority of India, इसने भारत के स्कूलों और शिक्षण संस्थानों में कितने मीटर के दायरे में जंक फूड की बिक्री पर रोक लगा दी है? साथ ही साथ इसका विज्ञापन भी नहीं किया सकेगा। तो इसका आंसर आप सभी जानते होंगे, आंसर होगा 50 मीटर, क्योंकि ये पिछले साल ही अनाउंस किया गया था, अब इस साल इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। अब जैसा कि आप जानते हैं, इस साल देश की नई शिक्षा नीति आई है, तो इस पर जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं उनको हम देखते हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछ सकते हैं। सबसे पहले है नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार इस समय जो स्कूली शिक्षा का टेन प्लस टू पाठ्यक्रम है, इसके जगह पर कौन सा स्ट्रक्चर अपनाया जाएगा? तो टेन प्लस टू की जगह अब five plus three plus three plus four structure को अपनाया जाएगा। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसको आप जोड़ेंगे तो ये आएगा पंद्रह साल, यानी कि अब स्कूली शिक्षा पंद्रह साल की हो जाएगी। तो यहाँ पर आप इसको देख भी सकते हैं, शुरुआती जो पाँच साल होंगे ये होगा फाउंडेशन स्टेज, इसके बाद अगले तीन साल होंगे प्रिपरेटरी स्टेज, फिर अगले तीन साल मिडिल स्टेज और आखिरी के जो चार साल होंगे ये होगा सेकेंडरी स्टेज। अब इसी पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो डायरेक्टली आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जो अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है 2020, ये किस पुरानी शिक्षा नीति का स्थान लेगी? तो देखिए, अभी तक सबसे पहले भारत की शिक्षा नीति आई थी 1968 में, फिर उसके बाद आई थी, इसी का उल्टा कर दीजिए, 1986, और अब आई है चौंतीस साल बाद 2020 में। तो 2020 में जो एजुकेशन पॉलिसी आई है ये तीसरी शिक्षा नीति है, ये 1986 वाली का स्थान लेगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं 1968, 1986 और 2020। और अभी जो तीसरी शिक्षा नीति आई है इसको 29 जुलाई को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। यहाँ पर आप और भी सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ सकते हैं। वैसे मैंने आपको weekly current affairs की वीडियोस में इसके बारे में डिटेल में बताया था, तो क्योंकि यहाँ पर हम लोग monthly current affairs की वीडियो देख रहे हैं तो इसको मैं उसी हिसाब से बना रहा हूँ ताकि आप इसको एग्जाम टाइम में जल्दी से जल्दी रिवाइज कर पाएँ। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो भारत का जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय है इसका नाम सिंपली अब कर दिया गया है शिक्षा मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक।
इसके बाद ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। नई शिक्षा नीति के मुताबिक दुनिया के शीर्ष कितने विश्वविद्यालयों को भारत में कैंपस खोलने की अनुमति दी जाएगी? तो अब जो विदेशी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी भारत में अपना कैंपस खोल पाएंगी। ऐसे दुनिया की जो टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ होंगी उनको ये अनुमति दी जाएगी। सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हंड्रेड। देश के शिक्षण संस्थानों में शोध की संस्कृति विकसित करने के लिए किस संस्था की स्थापना की जाएगी? तो भारत के जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए एक अलग संस्था बनाई जाएगी जिसका नाम होगा national research foundation. National research foundation. इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले यहाँ पर मैं आपको सरकार के दो लक्ष्य बताऊंगा जो कि आपको याद रखना है। इसको नई शिक्षा नीति 2020 के माध्यम से अचीव करना है। तो ये दो लक्ष्य कौन-कौन से हैं? नंबर वन है स्कूली एजुकेशन के लिए। तो भारत में जो स्कूली शिक्षा है यहाँ पर आज के समय जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है ये लगभग है 56.5%, लेकिन इसको बढ़ा करके 100% करना है 2030 तक। ओके, तो ये है पहला लक्ष्य। दूसरा लक्ष्य है हायर एजुकेशन के लिए। इसमें आज के समय ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है लगभग 26%, लेकिन इसको बढ़ाकर 50% करना है कब तक? 2035 तक। तो ये दोनों लक्ष्य आपको याद रखने हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्कूली शिक्षा में 100% सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? आंसर होगा 2030। इन सब के बारे में मैंने आपको weekly current affairs की वीडियोस में डिटेल में बताया है, तो वहां पर आपने देखा ही होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसको लागू करने वाला पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। कई राज्य बोल रहे थे कि पहले इसको हम लागू करेंगे, लेकिन हिमाचल प्रदेश ने इसको तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया है और ये पहला राज्य बन गया है। यहाँ पर आपके सामने भारत की चार आईआईटीज़ के नाम लिखे हैं। इनमें आपको उस आईआईटी का नाम बताना है जिसने भारत की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रस्ताव को अपना लिया है और इसके परिसर में राष्ट्रीय और लोक कला अकादमी की शुरुआत की है। तो इससे क्या होगा, जो भारत के आईआईटी संस्थान हैं यहाँ पर भी म्यूजिक वगैरह की ट्रेनिंग दी जाएगी। तो इसको शुरू किया सबसे पहले आईआईटी खड़गपुर ने, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये सारे क्वेश्चंस थे इस बार के नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर। अब हम आगे बढ़ते हैं। भारत में इस समय आत्मनिर्भर भारत अभियान काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय ने सृजन पोर्टल लॉन्च किया है। यहाँ पर किस चीज़ के स्वदेशीकरण की बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है रक्षा उत्पादन के स्वदेशीकरण की। तो इसी से आप समझ गए होंगे इसका आंसर होगा रक्षा मंत्रालय।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीपीपी योजना के तहत किस हवाई अड्डे को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? पीपीपी योजना का मतलब है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो इसके तहत तीन हवाई अड्डे जो हैं भारत के, इनको लीज पर दिया जाएगा। किसको दिया जाएगा? अडानी ग्रुप को। और कितने साल के लिए दिया जाएगा? पचास साल के लिए। तो ये तीन एयरपोर्ट कौन कौन से हैं? जयपुर एयरपोर्ट, गुवाहाटी एयरपोर्ट और तिरुवनंतपुरम का एयरपोर्ट। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इनमें से किस बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि आईसीआईसीआई बैंक। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, देखो इनको सैटेलाइट डेटा कहाँ से मिलेगा? इसरो से। तो I for ISRO और I for ICICI bank. One arranged murder, इस किताब को किसने लिखा है? तो यहाँ पर आप देखकर ही समझ गए होंगे, ये हैं चेतन भगत। तो इनकी लेटेस्ट नॉवेल लॉन्च हुई है वन अरेंज्ड मर्डर। वैसे इस महीने में जितनी भी बुक्स चर्चा में थी उन सब के बारे में आपको इसी वीडियो में आगे बताऊंगा एक साथ। तो अभी बस आपको ऐसे ही वीडियो को ध्यान से देखते चलना है। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको ये बताना है कि केंद्र सरकार ने जो राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद का गठन किया है इसके अध्यक्ष कौन होंगे? तो इसका अध्यक्ष वो होगा जो कि भारत के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री होंगे, जो कि इस समय है थावरचंद गहलोत। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी। इनमें से किस पूर्वोत्तर राज्य की सरकार ने ये अनाउंस किया है कि यहाँ पर दो अक्टूबर से अरुणोदय योजना लॉन्च की जाएगी? ये जो अरुणोदय योजना होगी इसमें हर एक परिवार को एक महीने में आठ सौ तीस रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। हर महीने आठ सौ तीस रुपये दिए जाएंगे ज़रूरी सामान खरीदने के लिए। तो ये अनाउंस किया है असम की सरकार ने। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस साल देश के कितने टीचर्स को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया? तो इस साल नेशनल टीचर प्राइज दिया गया है भारत के सैंतालीस टीचर्स को। ये क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है। यहाँ पर आपको बताना है एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के लिए किस एकमात्र टीचर को नेशनल टीचर प्राइज दो हज़ार बीस दिया गया है। तो अभी मैंने आपको जो बताया कि सैंतालीस टीचर्स को नेशनल टीचर प्राइज दिया गया है, तो इनमें से एक जो टीचर हैं ये एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय से हैं, इनका नाम है सुधा पैनुली। इस साल सितंबर महीने में एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास हुआ था जिसका नाम था कावकाज 2020। इसमें कई सारे कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया। इसमें भारत को भी इन्वाइट किया गया था, लेकिन भारत ने इसमें ना शामिल होने का फैसला किया था। इसके पीछे सरकार ने कारण दिया था कोविड नाइन्टीन का, लेकिन एक्चुअल में इसका कारण यह था क्योंकि इसमें भारत के साथ में पाकिस्तान और चाइना भी शामिल होने वाले थे, तो इसीलिए भारत ने इससे विड्रॉ कर लिया था। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि ये जो कावकाज 2020 अभ्यास हुआ था इसका आयोजन कौन से देश में किया गया था।
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि इसको रूस के अंदर आयोजित किया गया था। तो जब भारत इसमें शामिल नहीं हुआ तो भारत ने रूस के साथ एक अलग से अभ्यास किया था जिसका नाम था इंद्र नेवी 2020। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना है आपको। इंद्र नेवी 2020 ये दोनों देशों की नेवी के बीच में किया गया था बंगाल की खाड़ी में। इनमें से किस शहर में आभासी तरीके से विश्व उर्दू सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो वर्ल्ड उर्दू कॉन्फ्रेंस इस बार हुई है नई दिल्ली के अंदर। एशियाई विकास बैंक, जिसका हेडक्वार्टर फिलीपींस की राजधानी मनीला में है, इसके नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए, इसमें आपको दो चीज़ें याद रखनी है। इसके अध्यक्ष हैं मसात्सुगु असाकावा, जो कि जापान से हैं, और अभी इसके नए उपाध्यक्ष बने हैं भारत के अशोक लवासा। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और क्योंकि ये भारत के अभी तक चुनाव आयुक्त थे तो इलेक्शन कमीशन में इनकी जगह ली है राजीव कुमार ने। ये मैं आपको इसी वीडियो में बता चुका हूँ। हाल ही में शिक्षण संस्थानों की एरिया रैंकिंग 2020 जारी हुई है। आपको बताना है कि इसमें कौन से संस्थान ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। ये जो एरिया रैंकिंग होती है ये 2019 में पहली बार शुरू हुई थी। तो इसका फुल फॉर्म होता है Atal ranking of institutions on innovation achievements, यानी कि जो भारत के इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी नवाचार उपलब्धियों पर यह रैंकिंग जारी की जाती है। और पिछली बार भी इसमें नंबर वन पर था आईआईटी मद्रास, और इस बार भी नंबर वन पर है आईआईटी मद्रास। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछली बार ये पांच कैटेगरी में जारी किया गया था, इस बार इसमें एक नई कैटेगरी ऐड की गई है। ये जो नई कैटेगरी ऐड की गई है इसके बारे में आपको याद रखना है कि इसका नाम है higher education institutions exclusively for women, यानी कि भारत के जो इंस्टीट्यूट जो हैं सिर्फ महिलाओं के लिए हैं, उनको इसमें रैंक किया गया है। और इसमें नंबर वन पर है Avinashilingam institute for home science and higher education for women, जो कि है तमिलनाडु के अंदर। Next question and very important, इनमें से कौन सा देश 2021 ब्रिक्स खेलों की मेज़बानी करेगा? तो 2021 में जो ब्रिक्स गेम्स होंगे इनकी मेज़बानी करेगा अपना भारत। और इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? हरियाणा के पंचकुला में, जहाँ पर इस, जहाँ पर 2021 के खेलो इंडिया यूथ गेम्स भी होंगे। इनमें से किस बीमा कंपनी ने एक नया बीमा उत्पाद लॉन्च किया है जिसका नाम है सगुन गिफ्ट एंड इंश्योरेंस, यानी कि आप इसको खरीद कर किसी दूसरे व्यक्ति को गिफ्ट में भी दे सकते हैं। तो इसको लॉन्च किया है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। भारत ने मालदीव को कनेक्टिविटी परियोजनाओं के लिए कितनी सहायता राशि देने की अनाउंसमेंट की है? तो मालदीव के अंदर एक ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट चल रहा है, उसी के लिए भारत इसको देगा 500 मिलियन डॉलर। सो आंसर होगा ऑप्शन सी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए भारत मालदीव को दे रहा है 250 मिलियन डॉलर। तो दोनों आपको याद रखने हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं इस जगह पर है मालदीव, और अभी अभी मालदीव की राजधानी माले से लेकर भारत में इधर कोचीन और इधर तूतीकोरिन, इन दोनों के बीच में सीधी कार्गो फेरी सेवा शुरू हो चुकी है। इसके अलावा मालदीव के साथ में एक और समझौता किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मालदीव के सबसे दक्षिण में है एडू एटॉल। तो यहाँ पर पांच छोटे छोटे आइलैंड्स हैं जिनको इको टूरिज्म जोन के रूप में विकसित किया जाएगा और इसी के लिए भारत और मालदीव ने अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा मालदीव। 222 करोड़ रुपए की बोली के साथ इनमें से किसने आईपीएल 2020 के शीर्षक प्रायोजन का अधिकार हासिल किया है? तो इस साल जो आईपीएल हो रहा है तेरहवां संस्करण, इसके टाइटल स्पॉन्सरशिप का अधिकार जीता है ड्रीम इलेवन ने। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो यूपीएससी के अभी तक अध्यक्ष थे अरविंद सक्सेना, अब इनका स्थान लिया है प्रदीप कुमार जोशी ने। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इस वीडियो में, जो मैंने आपको एक साथ बताई थी अपॉइंटमेंट्स, अब उनको यहाँ पर मैं एमसीक्यूज़ के रूप में भी आपके सामने प्रेजेंट करूँगा ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे। इनमें से किस राष्ट्रीय उद्यान में उड़ने वाली गिलहरी हाल ही में देखी गई है, जिसको माना जाता था कि 70 साल पहले ये विलुप्त हो चुकी है? तो इसको हाल ही में देखा गया है गंगोत्री नेशनल पार्क में, जो कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में है। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक ध्यान से देखा है तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताना है कि उत्तरकाशी जिला जो है ये हाल ही में किस एक और कारण से न्यूज़ में था, ये आपको बताना है। 15 अगस्त 2020 को भारत के किस दिग्गज क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया था? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इनमें से कौन सी दो सामान्य बीमा कंपनियों ने अपने कारोबार का विलय करने की अनाउंसमेंट की है? तो भारत की दो जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हैं जो मर्ज हो जाएंगी और ये भारत की सबसे बड़ी प्राइवेट जनरल इंश्योरेंस कंपनी बन जाएगी। तो ये दो हैं आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और भारती एक्सा। सो आंसर होगा ऑप्शन सी। इनमें से किस राज्य में प्रतीक्षा नाम की पहली समुद्री एम्बुलेंस लॉन्च की गई है? तो प्रतीक्षा नाम की जो समुद्री एम्बुलेंस है इसको मछुआरों की जान बचाने के लिए लॉन्च किया गया है केरल के अंदर। केरल के तिरुवनंतपुरम जिले में इसको लॉन्च किया गया है, जो कि यहाँ की राजधानी भी है। इस समय जो भारत की क्षेत्रीय संपर्क योजना है उड़ान, जिसको बोलते हैं उड़े देश का आम नागरिक, इसका भी चौथा चरण चल रहा है उड़ान 4.0। तो इसके तहत भारत में कितने नए मार्गों को मंजूरी दी गई है ये आपको बताना है। तो इसके तहत 78 नए मार्गों को मंजूरी दी गई है। ये जो 78 नए मार्ग शुरू किए गए हैं इसमें इस बार भारत के जो पूर्वोत्तर राज्य हैं या फिर जो पहाड़ी राज्य हैं या फिर जो लक्षद्वीप के जो अगत्ती जैसे आइलैंड्स हैं, इनमें कनेक्टिविटी पर जोर दिया गया है, राइट। तो ये भी आपको याद रखना है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में 500 विकेट लेने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो टी ट्वेंटी के इतिहास में 500 विकेट लिए हैं सबसे पहले ड्वेन ब्रावो ने। ये वेस्ट इंडीज़ टीम के लिए खेलते हैं। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल कौन बन गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो अभी तक इसके जो उपराज्यपाल थे गिरीश चंद्र मुर्मू, इनको भारत का फोर्टियथ कैग बना दिया गया है, राइट। तो इनके बाद जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल बनाए गए हैं मनोज सिन्हा। सो आंसर होगा ऑप्शन सी। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। और अभी अभी आपको बता दूं, इनको जो भारत का खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय है उसका कार्यभार दिया गया है, क्योंकि हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दे दिया है। तो आपको बताना है कि भारत के इस मंत्रालय के अनुसार जैविक खेती करने के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? तो जैविक खेती के मामले में भारत दुनिया में नंबर वन पर है। आप सभी जानते हैं कि 8 अगस्त के दिन एयर इंडिया का एक विमान क्रैश हो गया था, जिसमें 19 लोगों की डेथ हो गई थी और इसमें जो दो पायलट थे, दोनों पायलट की डेथ हो गई है। आपको ये बताना है कि ये विमान जो है ये कौन से राज्य में क्रैश हुआ था? तो ये क्रैश हुआ था केरल के अंदर। केरल में यहाँ का जो कोझिकोड जिला है, यहाँ पर जो कालीकट एयरपोर्ट है, यहीं पर ये क्रैश हुआ था। ये जहाज़ जो है ये दुबई से आ रहा था और ये यहाँ पर क्रैश हो गया। इसमें टोटल 190 लोग सवार थे, जिनमें से 19 लोगों की डेथ हो गई है। एक फॉर्च्यून नाम की मैगजीन है, ये हर साल दुनिया भर के 500 जो कंपनियां हैं उनको रैंक करता है रेवेन्यू के आधार पर। तो मुझे याद है 2019 में जब ये लिस्ट आई थी तो इसका एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया था। तो अभी जो 2020 के लिए जारी हुई है फॉर्च्यून ग्लोबल 500, इसमें किस भारतीय कंपनी ने दुनिया की 100 शीर्ष कंपनियों में प्रवेश किया है, राइट। मतलब इसकी जो टॉप 100 कंपनियां हैं उसमें कौन सी भारतीय कंपनी ने एंटर किया है? तो इसका आंसर आप गेस कर सकते हैं, आंसर है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं टॉप 100 के अंदर इसमें भारत की एक ही कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज, जिसकी रैंक है 96 और दुनिया की सबसे ज़्यादा रेवेन्यू वाली कंपनी है वालमार्ट। टोक्यो ओलंपिक 2020 में इनमें से कौन सी कंपनी भारतीय टीम का स्पॉन्सर होगी? तो 2021 में होगा टोक्यो ओलंपिक 2020, इसमें जो भारतीय टीम जाएगी इसका स्पॉन्सर होगी आइनॉक्स ग्रुप। सो आंसर होगा ऑप्शन बी। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर जो देख रहे हैं ये हैं शिंजो आबे। आपको बताना है कि कौन से देश के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने हाल ही में स्वास्थ्य कारणों से इस्तीफा दे दिया था। इनके बारे में आप सभी जानते हैं, ये जापान के सबसे लंबे कार्यकाल वाले प्रधानमंत्री रहे हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि जापान। और इनकी पार्टी का नाम है लिबरल डेमोक्रेटिक, लिबरल डेमोक्रेटिक। और इनके इस्तीफा देने के बाद जो जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं उनका नाम आपको बिल्कुल याद रखना है, Yoshihide Suga, Yoshihide Suga, very very important.
आपने ब्रायन ब्रदर्स का नाम जरूर सुना होगा, माइक ब्रायन और बॉब ब्रायन। ये दोनों जुड़वा भाई हैं जो कि अमेरिका के बहुत ही फेमस टेनिस प्लेयर रहे हैं। ये आज तक के टेनिस के इतिहास में सबसे बेस्ट टेनिस डबल्स की जोड़ी रहे हैं। तो ये टेनिस डबल्स के लिए खेलते थे और इन्होंने आज तक 119 टूर्नामेंट जीते हैं। ठीक है, तो इनका संबंध टेनिस से था। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए। तो अभी इन्होंने टेनिस से संन्यास ले लिया है। Next question and very important, हाल ही में एक नोबेल पुरस्कार विजेता की डेथ हुई है जिनका नाम था जॉन ह्यूम। आपको बताना है कि इनको कौन से क्षेत्र में 1998 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं, ये आयरलैंड से थे। तो इनको वहाँ पर शांति स्थापित करने के लिए 1998 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। Very very important. इसके अलावा अमेरिका के एक हॉलीवुड एक्टर चैडविक बोसमैन की हाल ही में डेथ हो गई। इन्होंने, आपको पता होगा, जब ब्लैक पैंथर मूवी आई थी उसमें इन्होंने किंग टी चाला का रोल निभाया था जो कि काफ़ी मशहूर भी हुआ था। तो ये थे चैडविक बोसमैन। ऐसे ही ताइवान के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग हुई की हाल ही में डेथ हो गई। ये ताइवान के अंदर लोकतांत्रिक रूप से चुने गए पहले राष्ट्रपति थे। अब ये जो दो व्यक्ति हैं इनको एक साथ मैंने रखा है क्योंकि इससे आपको याद रखना आसान हो जाएगा। ये दोनों ही लोग अमेरिका से हैं और कंप्यूटर वैज्ञानिक हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोनों ही अमेरिका के कंप्यूटर वैज्ञानिक थे। एक का नाम है रसेल किर्स, इन्होंने पिक्सल का आविष्कार किया था, और दूसरे हैं विलियम किर्क इंग्लिस, इन्होंने कंप्यूटर माउस के आविष्कार में अहम योगदान दिया था। तो इसमें कुछ और लोग भी थे जिनके साथ में इन्होंने शुरुआती स्तर पर माउस का आविष्कार किया था। तो इनके बारे में आपको एक साथ याद रखना है जिससे आपको आसानी से याद रहेंगे। किस फुटबॉल क्लब ने यूएफा चैंपियंस लीग 2019-20 का खिताब जीत लिया है? तो इस साल की यूएफा चैंपियंस लीग का खिताब जीता है बेयर्न म्यूनिक ने। ये जर्मनी का फुटबॉल क्लब है, सो आंसर होगा ऑप्शन सी। इसने फाइनल में हराया था फ्रांस के पेरिस सेंट जर्मन को। यहाँ पर आपको ये बताना है कि भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन बन गए हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिनको शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं कैग। तो अभी कुछ ही क्वेश्चन पहले मैंने आपको बताया था कि जो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे गिरीश चंद्र मुर्मू, इनको अब भारत का कैग बना दिया गया है। इनसे पहले कौन थे? राजीव महर्षि थे जो कि तेरहवें नंबर के थे। तो इनके बाद जो गिरीश चंद्र मुर्मू हैं ये चौदहवें नंबर के कैग बन गए हैं। यहाँ पर फिर से आपके सामने भारत के चार मंत्रालय के नाम लिखे हैं। यहाँ पर आपको उस मंत्रालय का नाम बताना है जिसने IT सक्षम छात्रवृत्ति योजनाओं के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है। तो IT enabled scholarship schemes के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है जनजातीय कार्य मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। चलिए यहाँ पर मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, आपको ये बताना है कि जो अर्जुन मुंडा जी हैं इनको भारत की किस स्पोर्ट बॉडी का अध्यक्ष बनाया गया है। इनको इसी साल ये अपॉइंटमेंट किया गया था, शायद जनवरी में इनको अपॉइंट किया गया था।
मैरी के लुकास रिजनेवेल्ड, ये क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए लिया है, देखते हैं आपको कितना याद हुआ है। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि मैरी के लुकास रिजनेवेल्ड जो हैं, इन्होंने किस अपनी पुस्तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीता है। तो I hope आपने इसका आंसर ज़रूर किया होगा। इसका आंसर होगा द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग। हाल ही में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट शुरू हुआ है जिसका नाम है बराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र। आपको बताना है कि ये कौन से देश में स्थित है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं और ये पूरे अरब जगत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है और इसने काम करना शुरू कर दिया है। इसमें चार यूनिट हैं, इसकी पहली यूनिट ने काम करना शुरू कर दिया है। किस देश के बेरूत नाम के शहर में चार अगस्त के दिन भयानक विस्फोट हुआ था जिसमें लगभग 200 लोग मारे गए? तो इसका आंसर आप वैसे भी गेस कर सकते हैं क्योंकि जिस शहर की यहाँ पर बात हो रही है बेरूत शहर की, ये लेबनान की राजधानी है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और यहाँ पर जिस रसायन के कारण विस्फोट हुआ था इसको बोलते हैं अमोनियम नाइट्रेट, NH4NO3। Lebanon को यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसराइल तो आप जानते ही हैं, तो इसराइल के उत्तर में है लेबनान। और ये विस्फोट यहाँ पर जो विस्फोट हुआ था ये इतना भयानक था कि यहाँ पर जो साइप्रस आप कंट्री देख रहे हैं यहाँ पर भी इसकी आवाज़ सुनाई दी थी। तो इसमें लगभग 200 लोग मारे गए और हज़ारों लोग इसमें घायल हुए थे। साल 2020 के लिए कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड की, जो कि हर साल 29 अगस्त के दिन दिया जाता है, जिस दिन भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो इस साल जो अर्जुन पुरस्कार है ये 27 खिलाड़ियों को दिया गया है। इन 27 खिलाड़ियों में से जो 12 सबसे चर्चित खिलाड़ी रहे हैं इनके नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि शूटिंग में है मनु भाकर और सौरभ चौधरी, ऐसे ही क्रिकेटर ईशांत शर्मा और दीप्ति शर्मा। तो ये जो 12 नाम लिखे हैं मैंने, इनके नाम आपको बिल्कुल ही याद रखने हैं। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में जो सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड होता है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जो कि पूरे भारत का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार होता है। तो इस बार ये पांच खिलाड़ियों को दिया गया है। इनमें से एक तो हैं क्रिकेटर रोहित शर्मा, मरियप्पन थंगावेलु जो कि एक पैरा एथलीट हैं और ये हाई जंप करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर तीन महिला खिलाड़ियों को भी चुना गया है, table tennis player Manika Batra, पहलवान विनेश फोगाट और हॉकी प्लेयर रानी रामपाल। अब यहाँ पर मैं आपको इस बार के नेशनल स्पोर्ट अवार्ड से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली आ सकते हैं। वैसे इस पर अलग से वीडियो भी Upload किया गया है, आपने देखा ही होगा। तो आइए इन क्वेश्चंस को फटाफट देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के विजेताओं का चयन करने के लिए जो खेल मंत्रालय ने समिति बनाई थी इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसका अध्यक्ष बनाया गया था मुकुंदकम शर्मा को, जो कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं, और इसमें टोटल वैसे 12 सदस्य थे।
राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए तीन महिला खिलाड़ियों का चयन किया गया है, इनमें से कौन इसमें शामिल नहीं है? तो ऐसे क्वेश्चन जो थोड़ा सा यूनिक होते हैं ये अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप जानते हैं इस बार तीन महिला खिलाड़ियों का चयन किया गया है, तो ऐसे ऑप्शन आपके एग्जाम में दे सकते हैं। तो इनमें से जो पीवी सिंधु हैं इनको इस बार नहीं चुना गया है। इनको आपको पता होगा 2016 में ही भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार मिल चुका है। इनमें से कौन से दो क्रिकेट खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? यहाँ पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। इस बार जो नेशनल स्पोर्ट अवार्ड दिए गए हैं, नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड, इसमें टोटल तीन क्रिकेटर्स को सम्मानित किया गया है और तीनों का ही सरनेम शर्मा है। तो इसका आंसर आप समझ गए होंगे, आंसर होगा दीप्ति शर्मा और ईशांत शर्मा। इनको अर्जुन पुरस्कार के लिए चुना गया है और जो रोहित शर्मा है इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए चुना गया है। और इस बार की जो समिति बनाई गई थी उसके अध्यक्ष थे मुकुंदकम शर्मा। तो इन सबको आप एक साथ याद कर सकते हैं। इनमें से किस विश्वविद्यालय को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2020 प्रदान की गई है? तो 2020 की मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी दी गई है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को। अब ये क्वेश्चन है तेनजिंग नॉर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के बारे में। ये जो पुरस्कार होता है ये साहसिक कार्यों के लिए दिया जाता है। अभी तक ये अलग से दिया जाता था, लेकिन इस बार ये नेशनल स्पोर्ट अवार्ड के साथ में ही दिया गया है। तो इसमें चार कैटेगरीज होती हैं, land adventure, water adventure, air adventure और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। तो इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है एयर एडवेंचर कैटेगरी में। सो इसका आंसर होगा गजानंद यादव। इनमें से कौन सा राज्य थम्बी महोत्सव 2020 नामक पहला ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल आयोजित करेगा? यहाँ पर पहला देखकर आपको लग रहा होगा कि ये पहली बार हो रहा है, लेकिन इससे पहले भी ये होता था, बशर्ते ही अभी तक नेशनल लेवल पर होता था। पहली बार इसका आयोजन स्टेट लेवल पर किया जाएगा। तो स्टेट लेवल पर होगा तो कौन सा राज्य इसको आयोजित करेगा? केरल। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और यहाँ पर आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये जो ड्रैगन फ्लाई है इसका नाम रखा गया है पंटालू, ये इसका शुभंकर होगा। किस राज्य की सरकार ने किसानों के लिए मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है? तो मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है गुजरात की सरकार ने। इसमें किसानों की अगर फसल बर्बाद हो जाती है तो किसानों को मुआवजा दिया जाएगा, इसके लिए उनको प्रीमियम भी नहीं भरना होगा। जनजाति कार्य मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, इन्होंने हाल ही में जनजाति स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो नाम से ही आप समझ सकते हैं, भारत की जो जनजाति आबादी है उनके स्वास्थ्य और पोषण के बारे में इस पर तमाम जानकारियां उपलब्ध कराई जाएंगी। तो इस पोर्टल का नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है स्वास्थ्य।
Next question and very important, PM Narendra Modi ji ने किस शहर में स्वच्छ भारत अभियान को समर्पित राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन किया है? तो स्वच्छ भारत अभियान जो था, जो 2014 से लेकर 2019 तक चलाया गया, इसी पर एक इंटरैक्टिव सेंटर बनाया गया है दिल्ली के अंदर। इसकी आधारशिला रखी गई थी 2017 में और अभी इसका उद्घाटन किया गया है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जो दिवस है ये पहली बार मनाया गया है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस। तो आपको बताना है कि ये कौन से दिन मनाया गया। ये मनाया गया था महीने के पहले ही दिन यानी कि 1 अगस्त को। तो इसी के साथ हम लोग देखते हैं इस महीने के सभी इंपॉर्टेंट डेज और उनकी थीम। तो जिनकी भी थीम इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले है 1 अगस्त। इस दिन मनाया गया है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस यानी कि मुस्लिम वुमेन राइट्स डे। ये पहली बार मनाया गया है। फिर 7 अगस्त को मनाया गया राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, नेशनल हैंडलूम डे। फिर 10 अगस्त को मनाया गया विश्व जैव ईंधन दिवस यानी कि वर्ल्ड बायोफ्यूल डे। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ वो डेज बता रहा हूँ जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इनको आपको अपने एग्जाम टाइम में रिवाइज करके जाना है। फिर इसके बाद 12 अगस्त को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, इंटरनेशनल यूथ डे, जिसकी इस बार थीम है youth engagement for global action. और यही वो एकमात्र डे है इस महीने में जिसकी आपको थीम याद रखनी है, बाकी आपको सारे डेज याद रखने हैं जो कि आपको ऑलरेडी पता होगा। 12 अगस्त को ही मनाया गया है विश्व हाथी दिवस। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस बार के वर्ल्ड एलिफेंट डे पर जो भारत के पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने ह्यूमन एलिफेंट कन्फ्लिक्ट पर एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है सुरक्षा पोर्टल। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद 15 अगस्त को भारत ने मनाया सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे। 19 अगस्त को दो इंपॉर्टेंट डेज मनाए जाते हैं, एक तो विश्व मानवतावादी दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे और दूसरा होता है विश्व फोटोग्राफी दिवस। फिर इसके बाद 20 अगस्त को मनाया गया है सद्भावना दिवस जो कि राजीव गांधी का बर्थडे होता है। और 29 अगस्त को लास्ट में मनाया गया है राष्ट्रीय खेल दिवस जो कि मेजर ध्यानचंद जी की जयंती के रूप में मनाया जाता है। किस मंत्रालय ने चुनौती नामक नई पीढ़ी की एक स्टार्टअप प्रतियोगिता शुरू की है? ये जो कॉन्टेस्ट शुरू किया गया है चुनौती नाम से, इसका मकसद ये है कि भारत के अंदर सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दिया जाए। तो इसके लिए भारत के जो स्टार्टअप्स हैं उनकी हेल्प की जाएगी, इनको वित्तीय सहायता दी जाएगी। तो इतने से आप ये समझ गए होंगे कि इसको शुरू किया है भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में से एक मेघालय, इसके नए राज्यपाल कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर आप सभी जानते हैं, आंसर होगा सत्यपाल मलिक। इससे पहले ये गोवा के राज्यपाल थे और उससे पहले ये जम्मू कश्मीर जब राज्य हुआ करता था तो उसके राज्यपाल थे।
2020 में किस क्रिकेटर को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? 2020 के लिए आईसीसी हॉल ऑफ फेम में तीन लोगों को जगह मिली है। एक तो है दक्षिण अफ्रीका के जैक्स कैलिस, पाकिस्तान के जहीर अब्बास और ऑस्ट्रेलिया की लीसा स्टालेकर। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं। भारत की एक प्राइवेट कंपनी है जिसने हाल ही में रॉकेट इंजन बनाया है और इन्होंने जो रॉकेट इंजन बनाया था इसका नाम रखा गया है रमन। तो इसी के साथ में ये भारत की पहली प्राइवेट कंपनी बन गई है जिसके पास ये क्षमता है कि ये भारत के अंदर रॉकेट इंजन बना सकती है। तो आपको इसका नाम बताना है। इसका नाम है स्काई रूट एरोस्पेस। ये हैदराबाद का एक स्टार्टअप है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ब्रिटेन सरकार ने भारत के जो साइंटिस्ट हैं या फिर जो इंजीनियर्स हैं उनका समर्थन करने के लिए कितने मिलियन पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा तीन मिलियन पाउंड। आप सभी जानते हैं कि 2020 में अभी तक कई सारी फार्मूला वन रेस हो चुकी हैं और इनमें से ज़्यादातर को जीता है लुइस हैमिल्टन ने। तो यहाँ पर सवाल ये है कि चार यहाँ पर आपके सामने चैंपियनशिप के नाम लिखे हैं, इनमें से किस एक को लुइस हैमिल्टन ने नहीं जीता है? इसका आंसर मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगस्त महीने तक जो रेस हुई हैं इनको आपको याद कैसे रखना है। तो इसमें आपको सिर्फ वो याद रखनी है जिसको लुइस हैमिल्टन ने नहीं जीता है। बाकी अगर कोई भी आती है तो उसका आंसर आपको डायरेक्टली मार्क करना है लुइस हैमिल्टन। अगस्त महीने तक आपको सिर्फ दो रेस याद रखनी है। एक तो है ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स, इसको जीता है वाल्टेरी बोटास ने, और दूसरी है सेवेंटियथ एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स, इसको जीता है मैक्स वर्स्टापन ने। तो अब आप इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल ईजिली कर सकते हैं। इसमें से जो ऊपर के तीन हैं इनको जीता है लुइस हैमिल्टन ने और सेवेंटियथ एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स जो है इसको जीता है इन्होंने मैक्स वर्स्टापन ने। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। किस कंपनी ने भारत में बाढ़ पूर्वानुमान जारी करने के लिए, यानी कि बाढ़ आने से पहले ही पूर्वानुमान जारी किया जाएगा, इसके लिए कौन सी कंपनी ने केंद्रीय जल आयोग के साथ पार्टनरशिप की है? तो इसका राइट आंसर होगा गूगल, जिसके सीईओ हैं Sundar Pichai. Next question and very important, Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार, इसमें पुरस्कार राशि जो मिलती थी साढ़े सात लाख रुपए, इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका आंसर तो आपको पता ही होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हाल ही में चार कैटेगरीज में प्राइज मनी में चेंज किया गया है। तो इनमें अभी तक कितना मिलता था? इसमें मिलता था साढ़े सात लाख रुपए और बाकी सब में मिलता था पाँच लाख रुपए।
तो इसमें चेंज ये किया गया है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है इसमें कर दिया गया है पच्चीस लाख रुपए, अर्जुन पुरस्कार में कर दिया गया है पंद्रह लाख रुपए। इसके बाद द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है ये दो कैटेगरी में दिया जाता है, लाइफ टाइम और रेगुलर। तो लाइफ टाइम में कर दिया गया है पंद्रह लाख रुपए और रेगुलर में कर दिया गया है दस लाख रुपए, ठीक है। इसके बाद एक कैटेगरी बचती है ध्यानचंद पुरस्कार, इसमें कर दिया गया है दस लाख रुपए। तो अब हम क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर पूछा गया है भारत के सबसे बड़े खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, तो इसमें साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ाकर पच्चीस लाख रुपए कर दिया गया है। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित किया है जिसके तहत इस पूरे के पूरे राज्य को संविधान की छठी अनुसूची में लाने का प्रयास किया जा रहा है? तो आपको पता होगा जो संविधान की छठी अनुसूची है इसमें भारत के चार राज्य आते हैं, ए एम टी एम। इनको याद करने का फार्मूला ये है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो अभी इसमें अरुणाचल प्रदेश को भी लाने की बात चल रही है, इसी के लिए यहाँ पर प्रस्ताव पारित किया गया है। सो आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। इसके बाद ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को ने किस राज्य के दो गांवों को सुनामी से निपटने हेतु तैयारियों के लिए सुनामी रेडी के रूप में नामित किया है? तो अगर आपने हमारी weekly current affairs की वीडियो देखी है तो अब तक आपने इसका आंसर कर दिया होगा, आंसर होगा ओडिशा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ओडिशा राज्य है इसमें दो जिलों को चुना गया है, गंजम जिला और जगत सिंहपुर। इनमें से एक एक गांव को सुनामी रेडी के रूप में नामित किया गया है, जो कि यूनेस्को का एक प्रोग्राम है। गंजम जिले से जिस गांव को चुना गया है इसका नाम है वेंकट रायपुर, वेंकट रायपुर। और जगत सिंहपुर से जिस गांव को चुना गया है इसका नाम है नोलिया शाही। तो इनके नाम आपको याद रखने हैं। Digital quality of life index 2020 की समग्र रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर है? तो इसमें नंबर वन पर है डेनमार्क और भारत की रैंक है 57। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं नंबर वन पर है डेनमार्क और इंडिया की रैंक है सत्तावन। नौ अगस्त 2020 को श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो अभी तक जो श्रीलंका के प्रधानमंत्री थे यही फिर से बन गए हैं, इनका नाम है महिंदा राजपक्षे। और ये कौन सी बार बने हैं? ये चौथी बार बनाए गए हैं। यहाँ पर मैं आपको इस महीने की कुछ स्पेशल नियुक्तियां बताऊंगा। स्पेशल इसलिए क्योंकि या तो इनको दोबारा से अपॉइंट किया गया है या फिर इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है। जैसे कि सेबी, तो सेबी के जो अध्यक्ष हैं अजय त्यागी, इनका कार्यकाल 18 महीनों के लिए बढ़ा दिया गया है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसके जो अध्यक्ष हैं जिन लीकन, इनको दोबारा से अपॉइंट कर दिया गया है, यानी कि अब ये पाँच साल तक बने रहेंगे। Defence research and development organisation DRDO के जो अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, इनको दो साल के लिए फिर से अपॉइंट कर दिया गया है। जी सतीश रेड्डी। श्रीलंका के प्रधानमंत्री हैं महिंदा राजपक्षे, जो कि चौथी बार फिर से बने हैं।
दुनिया की सबसे मूल्यवान पब्लिक ट्रेडेड कंपनी कौन सी बन गई है? तो इसने हाल ही में सऊदी अरामको को पीछे छोड़ दिया है। ये है एप्पल, स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी एप्पल। प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत कौन से साल में हुई थी? ये अभी न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि 28 अगस्त को, इस साल 28 अगस्त को इसको 6 साल कंप्लीट हो गए हैं। तो 6 साल पहले इसकी शुरुआत हुई थी, यानी कि 2014 में। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको बताना है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे के अवसर पर स्वास्थ्य क्षेत्र में किस मिशन का शुभारंभ किया है? इसके तहत देश के हर एक नागरिक का एक डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाया जाएगा। तो इस मिशन को नाम दिया गया है राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य mission, national digital health mission. Correct answer होगा ऑप्शन डी। इस बार के स्वतंत्रता दिवस पर कई सारी चीज़ें और भी हुई हैं, जैसे कि भारत के जो खेल मंत्री हैं किरेन रिजिजू, इन्होंने युवाओं में फिटनेस को बढ़ावा देने के लिए फिट इंडिया यूथ क्लब की शुरुआत की है। ऐसे ही इस बार के इंडिपेंडेंस डे पर 926 पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। और इसी अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने अनाउंस किया है कि डॉल्फिन और शेरों के लिए दो अलग-अलग प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे, जिसके जरिए इनका संरक्षण और इनकी आबादी बढ़ाने का काम किया जाएगा। ठीक है, जिस तरीके से प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ था, प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू हुआ था, ऐसे ही प्रोजेक्ट डॉल्फिन और प्रोजेक्ट लायन शुरू किया जाएगा। अब इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि इनमें से किस राज्य ने सभी सरकारी नौकरियों को अपने राज्य के लोगों के लिए ही आरक्षित करने की अनाउंसमेंट कर दी है। यानी कि इस राज्य में जितनी भी सरकारी नौकरियां होंगी उसके लिए सिर्फ इसी राज्य के जो छात्र हैं वो आवेदन कर पाएंगे। तो ये राज्य है Madhya Pradesh. Smart India hackathon 2020 में किस संस्थान ने प्रथम पुरस्कार जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा defence institute of advanced technology, जो कि पुणे में है। तो इस संस्थान ने स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2020, जिसका आयोजन किया गया था उत्तर प्रदेश के नोएडा में, इसमें प्रथम पुरस्कार जीता है। इस इंस्टीट्यूट के बारे में यहाँ पर आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ सकते हैं। देन इसके बाद ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार ने विदेश से आने वाले कितने हथियारों और रक्षा उपकरणों के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इससे भारत के रक्षा क्षेत्र में स्वदेशीकरण को बढ़ावा मिलेगा, क्योंकि इनको जब दूसरे कंट्री से आयात नहीं किया जाएगा तो इनको भारत में ही स्वदेशी कंपनी द्वारा बनाया जाएगा। तो जिन उपकरणों की यहाँ पर बात की जा रही है इनकी संख्या है 101। विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब किसने जीता है? तो इस बार के जो वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप हुई थी इसका आयोजन किया गया था इंग्लैंड के अंदर, और इसको इंग्लैंड के ही एक व्यक्ति ने जीत लिया है जिनका नाम है रोनी ओ'सुलिवन। और इन्होंने जिनको हराया था वो भी इंग्लैंड के ही हैं, कीरेन विल्सन। तो बस आपको याद रखना है कि इसको जीता है रोनी ओ'सुलिवन ने।
इनमें से किसने भारत का पहला पॉकेट एंड्रॉयड पीओएस डिवाइस लॉन्च किया है? पीओएस डिवाइस तो आपने देखा ही है, तो इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस, जिसके जरिए आसानी से डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं। तो अभी भारत का जो पेटीएम है इसने भारत का पहला Android based POS device launch किया है। सो आंसर हो जाएगा option A. Next question and very important, किस राज्य की सरकार ने वनवासियों के लिए, यानी कि जो लोग वनों में रहते हैं उनकी अर्थव्यवस्था में कुछ हद तक सुधार करने के लिए इंदिरा वन मितान योजना शुरू की है? तो इंदिरा वन मितान योजना जो है इसको शुरू किया है छत्तीसगढ़ की सरकार ने। छत्तीसगढ़, यहाँ पर इस समय कांग्रेस की सरकार है और मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। छत्तीसगढ़ में एक और योजना हाल ही में शुरू की गई थी जिसका नाम था गोधन न्याय योजना। अमेरिका में उपराष्ट्रपति पद के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी का उम्मीदवार किसको चुना गया है? तो देखिए, राष्ट्रपति पद के लिए तो उम्मीदवार आपको पता है, एक तरफ है डोनाल्ड ट्रंप, दूसरी तरफ है जो बाइडेन। लेकिन उपराष्ट्रपति पद के लिए डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से हैं माइक पेंस और जो बाइडेन की तरफ से हैं ये कमाला हैरिस, जो कि भारतीय मूल की एक महिला है। सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कमाला हैरिस। और इनकी पार्टी का नाम कौन सा है? डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी है रिपब्लिकन पार्टी और जो बाइडेन की पार्टी है डेमोक्रेटिक पार्टी। अब ये क्वेश्चन books and author से है और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि अगस्त महीने में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बुक्स चर्चा में थी। तो सबसे पहली बुक है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग। इस किताब में किसके कार्यों का वर्णन है? तो इसका राइट आंसर होगा एम वेंकैया नायडू, क्योंकि 11 अगस्त 2020 को इनके कार्यकाल के 3 साल कंप्लीट हो गए हैं और इसी पर यह किताब लिखी गई है। एम वेंकैया नायडू इसका आंसर होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हैं एम वेंकैया नायडू राष्ट्र उपराष्ट्रपति, ये हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और ये हैं इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्री प्रकाश जावड़ेकर। तो इन दोनों लोगों ने इसको रिलीज किया है। अब मैं आपको बताता हूँ इस महीने में कौन सी बुक्स चर्चा में है। ये 5 बुक्स आपको याद रखनी है। सबसे पहले है चेतन भगत की जो नई नॉवेल आई है वन अरेंज्ड मर्डर। फिर इसके बाद है अरविंद सुब्रमण्यम की full spectrum, full spectrum India's wars 1972 से लेकर 2020, यानी कि 1972 से लेकर 2020 तक जो भारत ने युद्ध लड़े हैं उन सब के बारे में इसमें लिखा गया है। इसको भारत के retired vice air marshal Arjun Subramaniam ने लिखा है। इसके बाद भारत की जो खुफिया एजेंसी है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, इसके ऊपर एक किताब लिखी गई है a history of India's covert operations, इसको लिखा है यतीश यादव ने। देन इसके बाद नेक्स्ट बुक है our only home a climate appeal to the world, इसको लिखा है दलाई लामा ने। इसके बाद ये जो बुक है ये वासु परांजपे के ऊपर लिखी गई है, जो कि भारत के एक पूर्व क्रिकेट कोच थे। तो इस किताब का नाम है क्रिकेट द्रोण और इसको लिखा है इन्हीं के बेटे ने, जतिन परांजपे।
यहाँ पर मैंने इन सभी को टेक्स्ट फॉर्मेट में भी लिख दिया है ताकि आप इनको आसानी से नोट कर पाएँ। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जांच में उत्कृष्टता के लिए यानी कि इन्वेस्टिगेशन में एक्सीलेंस के लिए भारत के कितने पुलिसकर्मियों को 2020 के केंद्रीय गृह मंत्री पदक से सम्मानित किया गया? तो इस बार होम मिनिस्टर्स मेडल दिया गया है भारत के 121 पुलिसकर्मियों को और इनमें से 21 महिला पुलिसकर्मी भी शामिल हैं। सो आंसर होगा ऑप्शन ए। हाल ही में फोर्ब्स ने 2020 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एक्टर्स की लिस्ट जारी की है। आपको बताना है कि इसमें एकमात्र भारतीय कौन है जिनको इसमें शामिल किया गया है। तो इसका आंसर आप कर सकते हैं अक्षय कुमार। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं नंबर वन पर है ड्वेन जॉनसन और अक्षय कुमार की रैंक है सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन स्पोर्ट्स से है, 2021 में होने वाले आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो 2021 में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा इसको होस्ट करेगा अपना भारत। इसके अलावा जो इस साल होने वाला था 2020 में, इसको अब कर दिया गया है 2022 में, ठीक है। तो 2022 का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा इसको होस्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया इसको आयोजित करेगा और 2021 में होगा भारत में। कोरोना वायरस के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए किस नाम से एक इंटरैक्टिव वीडियो गेम लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया था भारत के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने। तो इसका नाम रखा गया है the corona fighters. So answer हो जाएगा ऑप्शन सी। हाल ही में नीति आयोग ने एक इंडेक्स जारी किया है, निर्यात तैयारी सूचकांक 2020। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो इंडेक्स है ये पहली बार जारी किया गया है और वैसे भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ये जो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 जारी किया गया है, इसको जारी किया है नीति आयोग ने। इसमें नंबर वन पर है गुजरात। नंबर वन पर है गुजरात। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसको नीति आयोग ने जारी किया है और ओवरऑल रैंकिंग में पहले स्थान पर है गुजरात और सबसे अंतिम स्थान पर है जम्मू कश्मीर। तो टॉप और बॉटम आपको याद रखना है, गुजरात और लास्ट में जम्मू कश्मीर। ये तो मैंने आपको बताया ओवरऑल रैंकिंग, लेकिन इसमें चार अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है सभी राज्यों के लिए। जैसे कि कोस्टल राज्य में नंबर वन पर है गुजरात, हिमालयन जो राज्य हैं उनमें नंबर वन पर है उत्तराखंड, भारत के जो लैंड लॉक्ड राज्य हैं उनमें नंबर वन पर है राजस्थान और जो भारत के यूनियन टेरिटरीज हैं उनमें नंबर वन पर है दिल्ली। लेकिन ओवरऑल है गुजरात नंबर वन। हाल ही में गूगल ने भारत में लोगों को नौकरी तलाशने में हेल्प करने के लिए कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो गूगल की आपको दो ऐप याद रखनी है, एक तो है सोडर जो कि सोशल डिस्टेंसिंग के लिए लॉन्च की गई है और दूसरी ये है कोरमो जॉब्स जिसको नौकरी तलाशने में हेल्प करने के लिए लॉन्च किया गया है।
हरियाणा की सरकार ने राज्य के खेल विभाग में किस खिलाड़ी को उप निदेशक के तौर पर अपॉइंट किया है? तो हरियाणा का जो खेल विभाग है इसमें दो खिलाड़ियों को डेप्यूटी डायरेक्टर बनाया गया है। एक तो हैं कबड्डी प्लेयर कविता दलाल और दूसरी हैं पहलवान बबीता फोगाट। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए और बी दोनों। महिला विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप 2020 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो स्क्वैश तो आप जानते ही हैं, तो इसमें इस साल जो महिलाओं की वर्ल्ड टीम चैंपियनशिप होने वाली है इसका आयोजन किया जाएगा मलेशिया में, मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। वैसे यहाँ पर शहर पूछा गया है लेकिन शहर नहीं, यहाँ पर आप कर लीजिए देश। इसमें आपको बता दूं जो भारत की टीम है इसमें नहीं जाएगी क्योंकि भारत ने इससे विड्रॉ कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत के तीन सबसे बेस्ट स्क्वैश प्लेयर्स हैं। पुरुषों में है सौरभ घोषाल और महिलाओं में है दो आपको याद रखने हैं, जोशना चिनप्पा और दीपिका पल्लिकल कार्तिक। खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि केवीआईसी की यहाँ पर बात हो रही है, ये किस पूर्वोत्तर राज्य में अपनी तरह का पहला रेशम प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र स्थापित करेगा? यानी कि एक ऐसा सेंटर होगा जहां पर रेशम का उत्पादन भी किया जाएगा और लोगों को इसके लिए ट्रेनिंग भी दी जाएगी। तो ये अपनी तरह का जो पहला सेंटर होगा ये बनाया जा रहा है अरुणाचल प्रदेश में, भारत का सबसे पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश। अपना जो इंडियन रेलवेज है ये किस पूर्वोत्तर राज्य में दुनिया के सबसे ऊंचे पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है? तो दुनिया का सबसे ऊंचा पियर ब्रिज बनाया जा रहा है मणिपुर के अंदर। अभी के समय है यूरोप के अंदर, लेकिन इसका रिकॉर्ड जल्दी टूटने वाला है क्योंकि भारतीय Railway मणिपुर के अंदर इससे भी ऊंचा पियर ब्रिज बना रहा है। ठीक है, तो यूरोप के मॉन्टेनेग्रो में जो है इसकी ऊंचाई है 139 मीटर, लेकिन मणिपुर में जो बनाया जाएगा इसकी ऊंचाई होगी 141 मीटर। 17 अगस्त के दिन भारत के किस महान शास्त्रीय गायक का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो इनको आप पहचानते ही हैं, ये हैं पंडित जसराज जी। सो आंसर होगा ऑप्शन ए। इनको भारत का दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार भी मिला हुआ है, यानी कि यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ पद्म विभूषण की, जो कि इनको साल 2000 में दिया गया था। ऐसे ही भारत के थिएटर डायरेक्टर और ड्रामा टीचर इब्राहिम अल्काजी की डेथ हो गई और मराठी फिल्मों के एक्टर और film maker Nishikant Kamat. Politicians की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश के राज्यसभा सांसद थे अमर सिंह, इनकी डेथ हो गई है, ये समाजवादी पार्टी से थे। ऐसे ही तेलंगाना में यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के लोकसभा सांसद थे नंदी यलैया, इनकी भी हाल ही में डेथ हो गई है। ये टोटल आठ बार सांसद चुने गए थे, छः बार लोकसभा में और दो बार राज्यसभा में।
ये जो प्रोजेक्ट है Delhi Meerut regional rapid transit rail project, इसमें बयासी किलोमीटर लंबा एक कॉरिडोर बनाया जाएगा ताकि दिल्ली के अंदर भीड़ भाड़ कम हो। तो आपको बताना है कि इस प्रोजेक्ट के लिए जो एशियाई विकास बैंक है ये भारत को कितना ऋण देगा। इसके लिए एडीबी ने मंजूरी दे दी है कि भारत को एडीबी देगा एक बिलियन डॉलर। तो इस प्रोजेक्ट के लिए टोटल मिलेगा एक बिलियन डॉलर, लेकिन आपको याद रखना है अभी समझौता किया गया है 500 मिलियन डॉलर के लिए, तो पहली किस्त मिल चुकी है, इसके बाद दूसरी किस्त में भी 500 मिलियन डॉलर दिए जाएंगे। आप जानते हैं भारतीय रिजर्व बैंक हर साल केंद्र सरकार को अधिशेष के रूप में कुछ अमाउंट देता है, तो आपको बताना है कि वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए कितने करोड़ रुपए दिए जाएंगे। तो आरबीआई केंद्र सरकार को देगा सत्तावन हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए फॉर 2019-20। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको ये बताना है कि किस राज्य के खाजे, हरमल मिर्च और मोयरा केले को जीआई टैग दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि गोवा। किस भारतीय पत्रकार को प्रेम भाटिया पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? तो ये जो प्रेम भाटिया पुरस्कार होता है ये एक साल के अंदर दो कैटेगरी में दिया जाता है। पॉलिटिकल रिपोर्टिंग जो कि इस बार दिया गया है दीपांकर घोष को, और दूसरा है एनवायरमेंटल रिपोर्टिंग, ये इस बार दिया गया एक वेबसाइट को जिसका नाम है people's archive of rural India. तो अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे तो यहाँ पर कैटेगरी मेंशन नहीं है, तो आपको ऑप्शन से आंसर करना होगा दीपंकर घोष, जो कि इंडियन एक्सप्रेस के एक पत्रकार हैं। एक कैप्टन के तौर पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो अभी तक ये रिकॉर्ड था भारत के महेंद्र सिंह धोनी के नाम, क्योंकि इन्होंने 211 छक्के लगाए थे और अब इनका रिकॉर्ड टूट गया है क्योंकि जो इंग्लैंड के लिए खेलते हैं इयोन मार्गन, इन्होंने 213 छक्के लगाए हैं। सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए। इनमें से किस देश ने महात्मा गांधी के सम्मान में एक सिक्का जारी करने का फैसला किया है? तो ये फैसला किया है ब्रिटेन ने, जहां के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। तो ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद है कि आप सभी ने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अब यहाँ पर मैं आपसे तीन क्वेश्चन पूछूंगा जिनका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि अरब जगत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से देश में स्थापित किया गया है? क्वेश्चन नंबर टू, बेरूत शहर जो कि भयंकर विस्फोट के कारण खबरों में था, ये कौन से देश की राजधानी है?
और आपके लिए आज का तीसरा क्वेश्चन है, 8 अगस्त को किस देश में पर्यावरणीय आपातकालीन स्थिति अनाउंस की गई? ये क्वेश्चन का आंसर शायद मैंने आपको इस वीडियो में नहीं बताया है, तो यहीं पर मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर होगा मॉरिशस। ठीक है, मॉरिशस, क्योंकि जापान का एक जहाज़ था जो मॉरिशस के रास्ते ब्राज़ील जा रहा था सिंगापुर से, तो ये मॉरिशस में फंस गया था और इसमें से 1000 टन जो फ्यूल था वो लीक हो गया था, तो इससे यहाँ पर पर्यावरण को खतरा उत्पन्न हो गया था, जिसके लिए यहाँ पर पर्यावरणीय आपातकालीन स्थिति अनाउंस की गई थी। तो ये तो चलो मैंने आपको बता दिया है, इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। तो इसी के साथ हम लोगों ने पूरे अगस्त महीने की सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को कवर कर लिया है। इनसे बाहर आपके एग्जाम में शायद ही कोई क्वेश्चन आएगा। तो अगर आपका आने वाले समय में अगले छः से सात महीनों में कोई भी एग्जाम है तो आप इसको जितनी बार हो सके रिवाइज़ कीजिए, इसके आप खुद से नोट्स बनाइए जो कि एग्जाम टाइम में आपको रिवीजन करने में हेल्प करेगा। और अगर आप ये सब करते हैं तो आप आने वाले एग्जाम में देखेंगे आपको इसी वीडियो से पाँच से छः क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching this video. इसके बाद में जुलाई की जो करंट अफेयर्स बची है उसको भी लेकर आऊँगा, फिर उसके बाद सितंबर की मंथली करंट अफेयर्स आएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।